हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Mission 2 पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों मैं हूं kaif sir और आज हम क्लास टेंथ का सामाजिक विज्ञान Social Science का 30 महत्वपूर्ण सवालों को बताने वाले हैं जो आपके फाइनल एग्जाम 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेरे प्यारे बच्चों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना और अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और इसके जितने भी महत्वपूर्ण सवाल दिए गए हैं सभी सवालों को हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो इसका जो सबसे पहला जो सवाल है आपका इतिहास से है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या है सवाल? सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? ठीक है, तो रूसो, मॉन्टेस्क्यू, दिदरो, जियोलॉक। ठीक है, तो सामाजिक उपबंध यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, इस पुस्तक का राइटर का नाम क्या था बच्चों? तो इस पुस्तक को जो लिखे थे उसका नाम था रूसो। ठीक है, क्या नाम था? रूसो। सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा रूसो थे। आगे बढ़ते हैं हम लोग दूसरा नंबर सवाल पे, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब हुई? ठीक है, तो जालियांवाला हत्याकांड का जो घटना हुआ था बच्चों, ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को। ठीक है, ये जो हत्याकांड का घटना था बच्चों बहुत ही खतरनाक था। ये रॉलेट एक्ट के विरोध में था। ठीक है, इसमें एक सभा का आयोजन था जिसमें जनरल डायर जो था अंधाधुंध गोलियां चला दी थी। ठीक है, तो इसमें इसका जो घटना हुआ था ये 13 अप्रैल 1919 को याद रखेगा। नेक्स्ट सवाल देखिए यहाँ पे, जोसेपी मैत्सिनी का जन्म कब हुआ? तो जोसेपी मैत्सिनी का जन्म जो हुआ तो 1807 ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था मेरे प्यारे बच्चों? 1807 ईस्वी को। अगर डेट का बात करें बच्चों तो याद रखिएगा 22 जून, ठीक है, 22 जून 1807। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल, साइमन कमीशन भारत कब पहुंचा? तो साइमन जो कमीशन जो भारत जो पहुंचा था 1928 में। कब पहुंचा था? 1928 में। ठीक है, 3 फरवरी 1928 में पहुंचा था और आने पे इसका विरोध भी हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए, डिंडर पेस्ट क्या था बच्चों? तो ये एक प्रकार का रोग था। ठीक है, कैसा रोग था बच्चों? तो ये था पशु रोग। डिंडर पेस्ट जो था ये एक पशु रोग था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? ठीक है, बहुत ही लॉलीपॉप सवाल है और सबको पता होना चाहिए। प्रथम जो विश्व युद्ध हुआ था ये 1914 से लेकर 1918 तक हुआ था। कब हुआ था बच्चों? 1914 से लेकर 1918 तक चला था ये प्रथम विश्व युद्ध। ठीक है, आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि दूसरा विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ था, और यही चार में से आपका ऑप्शन है। चलिए फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइए कि दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ था। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल में।
अगला जो सवाल है, यंग इटली की सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो यंग इटली सोसाइटी की स्थापना जो किया था ये जोसेपे मेजिनी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, मेजिनी किया था, ठीक है, यंग इटली सोसाइटी की स्थापना। रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? ठीक है, आपने जस्ट बताया रॉलेट एक्ट के विरोध में जालियांवाला हत्याकांड उसी दिन हुआ था, ठीक है। तो ये कब पारित हुआ था बच्चों? तो ये 1919 ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था? 1919 को, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कब कहाँ प्रारंभ हुई? तो ये औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम जो प्रारंभ हुई ये इंग्लैंड में हुआ था बच्चों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आर्थिक महामंदी की शुरुआत कब हुई? तो आर्थिक महामंदी का जो शुरुआत हुआ था 1929 में हुआ था। कब हुआ था? 1929 में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए, महात्मा गांधी कितने सदस्यों के साथ दांडी यात्रा आरंभ की? तो ये 78 सदस्यों के साथ, 78 अनुयायियों के साथ ये दांडी यात्रा आरंभ की थी बच्चों, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। इटली का एकीकरण कब हुआ? तो ये 1871 ईस्वी को था, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, जो कि आपके भूगोल से सवाल दिए गए हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए नेक्स्ट सवाल जो दिया हुआ है, देखिए आप क्वेश्चन नंबर पे गौर नहीं कीजिएगा क्योंकि इसमें हम हर क्वेश्चन क्वेश्चन का नंबरिंग आपका अलग अलग होगा, ठीक है। क्या है सवाल, निम्न में से कौन कौन सी एजेंसी सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध कराती है? तो कौन कराती है बच्चों? तो ये सेल, सेल कराती है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, सेल। आगे देखिए नेक्स्ट सवाल यहाँ पे, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग इनमें से कौन है? तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग ये एन एच सेवन है। कितना है? एन एच सेवन, ठीक है। और अभी इसका चेंज करके इसका नाम जो है बच्चों एन एच फोर्टी फोर रख दिया गया है। जब आप सर्च करोगे गूगल पे कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग, तो ये एन एच फोर्टी फोर दिखाएगा, ठीक है। चूंकि पहले था एन एच सेवन, उसी का नाम को चेंज करके एन एच फोर्टी फोर कर दिया गया है। आगे देखिए तो बी नंबर इसके हिसाब से, ठीक है, लेकिन अभी के क्वेश्चन जो आते हैं आपके वहां पे आपका 44 रहेगा, तो याद रखिएगा एन एच फोर्टी फोर सबसे लंबा राष्ट्रीय राज्य मार्ग। आगे देखिए इनमें से कौन सी रबी फसल है? तो रबी फसल आपको पता है बच्चों अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है। ये कौन सा है? तो ये इसमें चना जो है बच्चों ये आपका रबी फसल है। बाकी आप चावल हो गया, मोटे अनाज, कपास, ये सब आपका खरीफ फसल है। नवीकरणीय योग्य संसाधन एक का एक उदाहरण दे, तो नवीकरणीय योग्य संसाधन जो है बच्चों ये आपका सौर ऊर्जा है, है ना। नवीकरणीय योग्य संसाधन किसको कहते हैं? जो कि हम बार बार यूज कर सकते हैं, जो खत्म होगा ही नहीं। तो सौर ऊर्जा बताइए कभी खत्म होगा? जब तक हम लोग का जिंदगी है मेरे प्यारे बच्चों तब तक ये सौर ऊर्जा रहेगी और इससे हम लोग ऊर्जा उत्पादन करते रहेंगे, ठीक है। तो नवीकरणीय योग्य संसाधन जो है आपका सौर ऊर्जा है। आगे ये देखते हैं नेक्स्ट सवाल जो, ठीक है, क्या है सवाल, भारत सरकार निम्नलिखित में कौन सी घोषणा फसलों को सहायता देने के लिए करती है? तो न्यूनतम सहायता मूल्य, क्या हो जाएगा? न्यूनतम सहायता मूल्य, ऑप्शन नंबर सी। झारखंड में स्थित कोडरमा निम्नलिखित में किस खनिज का अग्रणी उत्पादक है? ठीक है, झारखंड में कोडरमा में कौन सा खनिज का अग्रणी उत्पादक है बच्चों? तो अबरक का, याद रखिएगा। कोडरमा जो है झारखंड कोडरमा जिला, इसमें आपका अबरक का उत्पादन होता है। आगे देखिए यहाँ पे किस मिट्टी में लौह धातु की अधिकता होती है? तो लाल मिट्टी में, लाल मिट्टी में लौह धातु की अधिकता होती है। इनमें से कौन सा खरीफ फसल है मेरे प्यारे बच्चों? इसमें आपको खरीफ फसल बताना है। तो चना आपका रबी है, गेहूं भी है, दलहन भी, लेकिन चावल जो है ये आपका खरीफ फसल है। कैसा फसल है ये? खरीफ फसल है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल जो कि आपके नागरिक शास्त्र से है। ठीक है, क्या है सवाल? झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो झारखंड राज्य का जो गठन हुआ था बच्चों ये 2000 को हुआ था। कब हुआ था? 2000 को हुआ था। ठीक है, आपको डेट भी याद होगा कब? पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर 2000। ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल यहाँ पे 1970 और उन्नीस सौ तिरानवे के मध्य बेल्जियम के संविधान में कितनी बार संशोधन किया गया? कितना बार संशोधन किया गया था बच्चों? तो ये चार बार संशोधन किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। इनमें से कौन गैर लोकतांत्रिक देश है? तो गैर लोकतांत्रिक देश इसमें से आपका लोकतांत्रिक भारत भी है, पाकिस्तान, पाकिस्तान भी है, संयुक्त राज्य में, तो इन, इन कोई नहीं हो जाएगा इसका option number D. Bharatiya Janata party का मुख्य प्रेरक सिद्धांत क्या है? तो मुख्य प्रेरक सिद्धांत जो है बच्चों इसमें सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। किस तरीके का है? सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट सवाल यहाँ पे, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब की गई? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की जो स्थापना हुआ था बच्चों ये हुआ था आप लोगों का उन्नीस सौ पच्चीस। ठीक है, कब हुआ था? 1925 को। डेट अगर पूछा बच्चों तो आप याद रखिएगा दिसंबर 1925। ठीक है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की गई। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग अर्थशास्त्र से जो सवाल है आपके, क्या है? विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो विश्व व्यापार संगठन का जो स्थापना हुआ था बच्चों ये उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, एक जनवरी, ठीक है, डेट को भी आप याद रख सकते हैं, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुआ था। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कितने जालों, कितने जिलों में लागू किया गया? ठीक है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी कि नरेगा, ठीक है, क्या बोले? नरेगा कितने जिलों में लागू किया था बच्चों? तो ये दो सौ जिला में। कितना जिला में? दो सौ जिला में सबसे पहले लागू किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, जिसमें बच्चों जो बेरोजगार हैं वो लोग को सौ सौ दिन की रोजगार देती है, ठीक है, ये जो, जो योजना है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल यहाँ पे, रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर आर्थिक गतिविधियां कितने क्षेत्रक में बटा हुआ है? तो रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर आर्थिक गतिविधियां जो बच्चों ये तीन क्षेत्रक में, प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीय क्षेत्रक और तृतीय क्षेत्रक। प्राथमिक में, प्राथमिक क्षेत्रक में आपका कृषि वगैरह हो जाएगा, द्वितीय क्षेत्रक में जो आपका उद्योग वगैरह हो जाएगा, फैक्ट्री वगैरह, और तीसरा क्षेत्र में आपका सेवा क्षेत्र जिसमें परिवहन आ जाएगा, गाड़ी घोड़ा, बैंक, ये शिक्षक, नेता, ये सब सारी चीज़ है ना। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन नंबर, नई आर्थिक नीति कब बनी? तो नई आर्थिक नीति जो बना था उन्नीस सौ इक्यानवे में को, कब बना था बच्चों? उन्नीस सौ इक्यानवे को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे सवाल देखते हैं हम लोग, जीडीपी के पदों में वर्ष 2003 में तृतीय क्षेत्र की हिस्सेदारी कितनी रही? तो इसमें रहा था पचास से साठ परसेंट। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। चलिए अब लास्ट सवाल जो है बच्चों, ठीक है, जो कि आपका तीसवां नंबर सवाल है, ठीक है, नंबर पे मत जाइएगा क्योंकि इसमें हम तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही रखें, ठीक है। क्या है सवाल? वैश्वीकरण ने जीवन स्तर के सुधार में सहायता पहुंचाई, ठीक है, वैश्वीकरण ने जीवन किसमें किसको पहुंचाई थे बच्चों? वैश्वीकरण जो ग्लोबलाइजेशन है, वैश्वीकरण हो रहा था, एक देश की अर्थव्यवस्था को दूसरे अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने का काम हो रहा था, उसमें किस किस जीवन स्तर पर सुधार आया? तो ये विकसित देशों के श्रमिकों को ज़्यादा सुधार आया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को तीस महत्वपूर्ण सवाल। मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे, ठीक है। शेयर करने में आप लोग कंजूसी ना करेंगे, अपना प्यार ज़रूर दिखाना, ठीक है, और शेयर ज़रूर करना। मेरे प्यारे बच्चों इसी तरीके का आपका Social Science का, एसएसटी का या फिर Science का अलग से एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है जिसमें आप 2024 के फाइनल एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। आप एसएसटी का यहाँ पे आपका पांचवा वीडियो है और इससे पहले और भी चार पांच वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, आप उसे नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ Social Science का, जो कि आप 2024 की तैयारी कर सकते हैं वहाँ से, ठीक है। वहाँ पे जब लिंक पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे पूरा का पूरा आपको Social Science के Important Question मिल जाएंगे। अगर आप Science का चाहते हैं तो Science का भी वीडियो मिलेगा, Math का चाहते हैं Math का भी मिलेगा, सबका सबका मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.